हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे दिल्ली और गुजरात के बीच में जो आईपीएल का मैच नंबर सेवन खेला जाएगा इसके बारे में। फुल प्रीव्यू लेके आए हैं, पूरा वीडियो देखेंगे तो खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कौन सा प्लेयर लॉजिकली किस सिचुएशन में आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, कौन सा प्लेयर जिसको आप अपनी टीम में लेने का रिस्क ले सकते हो कम सिलेक्शन होने के बावजूद भी। तो ऐसे बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम आपके साथ डिस्कस करने वाले, जिससे आपको टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलने वाला है। बस पूरा वीडियो देखिएगा विदाउट स्किप किए। इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आता है आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा, वो सारी चीज़ें टेलीग्राम पे इन्फॉर्म की जाती है बिल्कुल फ्री में, क्योंकि बार बार वीडियो बना के डालना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो प्लीज़ जाओ टेलीग्राम से जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। बाय चांस आपने कभी टेलीग्राम लीव कर दिया, आपको दोबारा जुड़ना है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पे आओ, किसी भी वीडियो को ओपन करो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, ठीक है। अब दोस्त बात करें पिच रिपोर्ट की, तो देखो ओवरऑल अभी के लिए पहले ये देखो, ये जो ग्राउंड है वो अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली का है। अब यहाँ पर डोमेस्टिक में सतहत्तर मुकाबले जो खेले गए, एक सौ छियासठ का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर रहा है। देखो ये तो बात हो गई मतलब डोमेस्टिकली ओवरऑल। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको अगर इसका हिस्टोरिक नेचर बताऊं तो ये जो पिच है ओवरऑल डिसेंट बिहेव करता है, मतलब बैलेंस्ड बिहेव करता है। दो तीन टाइप के इसके नेचर होते हैं, वो डिपेंड करता है ऑफिशियल पिच रिपोर्ट में क्या आता है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी बाउंड्रीज थोड़ी छो, छोटी होती है, मतलब ऑफ साइड की ऑलमोस्ट पैंसठ मीटर के समथिंग रहती है, ऑन साइड का भी यही है, डाउन the ground 68 metre के समथिंग रहता है और पीछे भी यही रहता है। तो कुल मिला के थोड़ा सा शॉर्ट बाउंड्रीज होता है, अगर कोई बल्लेबाज टिक जाता है तो अच्छे रन्स बनते हैं, अदरवाइज मोस्टली यहाँ पे थोड़ा स्लोइश नेचर भी देखने मिलता है, तो अगर स्लो विकेट है तो डिसेंट स्कोरिंग होता है, ठीक है। अब देखो ये तो आपने जाना हिस्टोरिक रिसेंट क्या हुआ है, मोस्ट रिसेंट एक इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका 2022 में और एक बाकी सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 के मैचेज है। तो इंडिया वाले मैचेज में तो अच्छा विकेट था जिसमें 200 के समथिंग रन बने दोनों इनिंग में। और उसके बाद ये सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी के समथिंग देखो जो है जो मुकाबले हुए थे वो 150 के समथिंग, यहाँ पे 170 के समथिंग। ये थोड़ा लो स्कोरिंग गेम हुआ क्योंकि ये टीम हैदराबाद की टीम बहुत ख़राब खेली। उसके बाद यहाँ पे 160 के समथिंग स्कोरिंग हुआ। तो मोस्टली यहाँ पे आपको देखने मिलेगा 150 टू 160, ठीक है। कोई बल्लेबाज अच्छा खेल जाता है या विकेट थोड़ा बल्लेबाजों के मुफीद है तो फिर रन बन सकते हैं क्योंकि बाउंड्री शॉर्ट है। अदरवाइज स्लोइश नेचर रहा तो थोड़ा डिसेंट स्कोर देखने मिल सकता है। जब हमने पांच मैच देखा उसमें स्पिनर्स की बात करें तो 18, पेसर्स ने 36, यानी वन इस टू टू का रेशियो, एक विकेट स्पिनर तो पेसर्स को दो, इस तरीके से। बाकी पिच रिपोर्ट अभी बैलेंस्ड मान के चलना, 150 टू वन सेवेंटी एक समथिंग स्कोर देखने मिल सकता है। इसके अलावा अगर कुछ पिच में आता है कि पिच स्लो है, जैसे दिल्ली में बारिश होती है, थोड़ा बहुत शाम में बारिश हो जाता है तीन चार दिन से, तो हो सकता है कि थोड़ा पिच अंडर कवर हो, इस तरीके से अगर कुछ न्यूज़ आता है, पिच पे मॉइस्चर होता है, तो मैं आपको बताऊंगा। वैसे कल बारिश के चांसेस नहीं है दिल्ली में, ठीक है, मतलब आज सॉरी आज बारिश के चांसेस नहीं है दिल्ली में, तो मैच पूरा हो सकता है, ठीक है। तो पिच रिपोर्ट ऑफिशियली आने दो, अभी के लिए बैलेंस विकेट समझ के टीम बनाना, ओके। जो अभी मैंने दिखाया वो बैलेंस ही की तरफ इशारा कर रहा है। ओवरऑल दोनों टीमों के बीच में एक बार मुकाबला हुआ है और वो गुजरात ने जीता है। अब दोनों टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो, गुजरात अपना मैच जीत कर आ रही है, वहीं दिल्ली कैपिटल्स की टीम अपना मैच हार कर आ रही है। इसमें दो लेफ्ट हैंडर है, इसमें एक ही लेफ्ट हैंडर है साई सुदर्शन। तो ये चीज़ें आपको देखने में अगर देखना है कि कौन सा प्लेयर किस टाइप का बैट्समैन है तो ये आप देख सकते हो। यहाँ पे एक्चुअली तीन लेफ्ट हैंडर है, अक्षर पटेल भी है, यहाँ पे आप देखते हुए चल सकते हो कौन किस तरीके का है, ओके। दिल्ली की प्लेइंग इलेवन की बात करें, हाँ दो तीन न्यूज़ आ रही है। एनरिक नोकिया दिल्ली की तरफ से, गुजरात की तरफ से डेविड मिलर, ये लोग वापस आ सकते हैं, मतलब टीम से जुड़ सकते हैं। अगर खेलेंगे तो डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आ सक, मतलब अगर अवेलेबल होंगे तो डायरेक्ट प्लेइंग इलेवन में आ सकते हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है टीम रेस्ट दे दे और अगले मैच से खिलाए, ठीक है। तो अभी श्योरिटी नहीं है बट अवेलेबल हो सकते हैं वो लोग, ठीक है। जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है यहाँ से पृथ्वी शॉ, डेविड वार्नर, उसके बाद Mitch Marsh, Rilee Rossouw, Rovman Powell, sorry हाँ रोमन पॉवेल, मतलब अकॉर्डिंगली सिचुएशन वाइज होते हैं, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, खलील अहमद। इफ अगर एनरिक नोकिया खेलेंगे ना तो ये हो सकता है राइले रसो को बाहर कर दे या रोमन पॉवेल को बाहर कर दे, और यहाँ पे राइले रसो को एक फॉरेन प्लेयर के तौर पे, सॉरी एनरिक नोकिया को एक फॉरेन प्लेयर के तौर पे खिला ले, ठीक है, इस तरीके से हो सकता है। लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस देख सकते हो, डेविड वार्नर छप्पन रन, राइले रसो के तीस रन, अक्षर पटेल के एक विकेट, कुलदीप यादव के एक विकेट, चेतन सकारिया दो विकेट, खलील अहमद दो विकेट। इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है Prithvi Shaw, David Warner, Mitch Marsh, Rilee Rossouw, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Khaleel Ahmed, ठीक है। ये इनकी टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर है। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस देखो, छप्पन रन थे डेविड वार्नर के, तीस रन राइले रसो के, अक्षर पटेल के एक विकेट, कुलदीप यादव के एक विकेट, चेतन सकारिया दो विकेट, दो विकेट खलील अहमद। अब ये चाहें तो रोमन पॉवेल या राइले रसो में से किसी एक को निकाल के एनरिक नोकिया अगर अवेलेबल होते हैं तो इनकी जगह पे खिला सकते हैं। इसके अलावा अब इनकी टीम आ, मतलब आप लास्ट मैच के स्कोर देख रहे हो, जो आ, खाली आ, जो इनको इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे अगर चाहिए होगा, लाइक इनकी टीम अगर पहले बैटिंग कर रही है तो इनको आ, अगर बैटिंग इनकी बहुत ख़राब हो रही है तो उस समय ये बैटर को ले सकते हैं। अदरवाइज ये लोग सेकंड इनिंग में जब बॉलिंग करेंगे तो बॉलर किसी एक बैटर को कम करके बॉलर को लेके आ सकते हैं, एक्स्ट्रा बॉलर, ठीक है। तो उस सिचुएशन में फिर जो इनके पार्ट टाइमर होंगे, वैसे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि इनके पास मेन बॉलर्स है, बट इनमें से कोई महंगा साबित होगा या फिर कुछ होगा तो इसके तौर पे ये लोग एक एक्स्ट्रा बॉलर लेके आ सकते हैं। ध्यान रखना ये लोग ललित यादव को भी लेके आ सकते हैं जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे, ओके। आ, बाकी इनके जो मेन पांच बॉलर है यही लोग हैं बॉलिंग डालने वाले। यहाँ पे लास्ट मैच में इन्होंने ही चार चार ओवर डाला था, खलील अहमद, एम कुमार, और लास्ट मैच में ये खलील अहमद की जगह पे ए हकीम खान को लेके आए थे इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे एज अ बैटर, ठीक है।
अब इनके यही चार पाँच बॉलर है, चार चार ओवर डालते हैं। खलील अहमद हो गए, मुकेश कुमार, चेतन सकारिया पावर प्ले में डेथ में चेतन सकारिया, खलील अहमद, मुकेश कुमार। इफ अगर यहाँ पर आ जाते हैं एनरिक नोकिया तो खलील अहमद और एनरिक नोकिया डेथ में डाल सकते हैं, और अगर इन दोनों में से किसी का दिन खराब रहा तो चेतन सकारिया फिर डेथ में आ सकते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने ऐसे येलो कलर से मेंशन कर दिया। अगर आपको किसी प्लेयर का स्टैट्स देखना है, लाइक आपको देखना है रोमन पॉवेल का, एक सौ चौंसठ मैच की एक सौ अड़तालीस इनिंग में उनतीस सौ उनतालीस रन है, पच्चीस का एवरेज है। ये इनका बॉलिंग से एक सौ चौंसठ मैच की सैंतालीस इनिंग में पच्चीस विकेट है। ये रिसेंट फॉर्म है इस टूर्नामेंट से पहले का, ठीक है। इस तरीके से आपको हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते चलना है। जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ पे हम ये चीज़ें डिस्कस करेंगे, इसलिए मैं अभी आपको शॉर्ट में इसलिए मैंने मेंशन कर दिया कि जिसका अच्छा स्टैट्स है उसका नाम ध्यान रखना, ये आगे काम आएगा आपको जब हम टीम एनालिसिस करेंगे। तो प्लीज़ इस पर थोड़ा सा फोकस करते हुए चलना। अब दोस्तों विजन इलेवन पर साइन अप नहीं किया तो फटाफट कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। पचास हज़ार का फ्री गिव मिल रहा है फ्री में, आपको यहाँ पे डेली फ्री गिव मिलता है, तो मतलब आ, कोई भी घाटा नहीं है आपका। जाओ साइन अप करो, पाँच सौ रुपये का साइन अप बोनस मिलेगा। गिव अवे में पार्टिसिपेट करो, पैसे कमाओ, कमाए हुए पैसे को इंस्टेंट विड्रॉल करो। और तो और यहाँ batting fantasy, bowling fantasy, reverse fantasy, other type के फैंटेसी खेल के भी आप पैसे कमा सकते हो। लोवेस्ट एंट्री फीस है, लॉन्ग टर्म तक बेनिफिट रहेगा। आप खुद देखो कंपेरिजन करके कितने लॉन्ग टर्म तक आपको बेनिफिट मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। इवन लोवेस्ट एंट्री फीस से तो डिपॉजिट करके खेलने में कोई दिक्कत नहीं है। Minimum deposit three nine nine, four triple nine और मतलब इन दोनों के बीच में कोई भी अमाउंट डिपॉजिट करो ये कोड यूज़ करके तो हंड्रेड परसेंट का बोनस मिलेगा, जो कि स्मॉलर लीग्स में कुछ एक ऐसी लीग बनाई गई है जिसमें पाँच से दस परसेंट तक बोनस यूज़ होता है। वहाँ पे आप बोनस यूज़ कर सकते हो, धीरे धीरे आपका बोनस यूटिलाइज हो जाएगा, तो बोनस व्यर्थ नहीं जाएगा। तो अभी जाके साइन अप कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बात करते हैं गुजरात की playing eleven with recent score और इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर। तो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर गिल हैं, Hardik Pandya, Rashid Khan, Shami, Joseph, Little. But यहाँ पर इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे केन विलियमसन अब रूल्ड आउट हो चुके हैं, केन विलियमसन तो वो नहीं खेलेंगे। तो साई सुदर्शन इनके वन डाउन के प्लेयर होते हैं फिर से, और रिद्धिमान शाह इनके विकेट कीपर प्लस ओपन करने वाले बल्लेबाज। अब ये डेविड मिलर को चाहे तो खिला सकते हैं क्योंकि इनके पास अभी तीन ही, देखो अभी इनके पास है राशिद खान, जोसेफ और लिटिल, यही है इनके पास इनके foreign players. David Miller available होंगे तो मोस्ट प्रोबेबली विजय शंकर को रिप्लेस करके खेल लेंगे और एज अ फिनिशर खेलेंगे, और अवेलेबल होंगे तो खेलेंगे ही क्योंकि केन विलियमसन तो अब अवेलेबल है ही नहीं, ठीक है। तो ध्यान रखना एज अ फिनिशर के तौर पे वो खेल सकते हैं। अब लास्ट मैच के स्कोर देख सकते हो, यहाँ पे बॉलर्स इनकी ये दो दो विकेट लिया, राशिद खान, समी और जोसेफ ने, एक विकेट लिटल ने लिया। अब इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे वैसे तो इनको कोई जरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि इनके पास छः बॉलिंग ऑप्शन है, even Vijay Shankar can also bowl. और यहाँ पे इनके पास डेविड मिलर अगर आ जाएंगे, वैसे अभी देखो आते ही इनको खिलाया जाएगा कि नहीं वो थोड़ा सा अभी कंफर्मेशन नहीं है, बट अवेलेबल होंगे तो खेलेंगे। और फिर इनको इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे ये अकॉर्डिंग टू मैच सिचुएशन देखेंगे, अगर इनको बैट्समैन की ज़रूरत है तो ये बैट्समैन को लेंगे, बॉलर की ज़रूरत है तो बॉलर को लेंगे अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग आ गई और बैटिंग कोलैप्स कर गई तो बैटिंग को ले लेंगे, अदरवाइज बैटिंग में ठीक कर दिया तो ये फिर बॉलर को ही लेके जाएंगे, क्योंकि अगर इनमें से किसी का दिन खराब रहा तो बॉलर को ये यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से इनका इंपैक्ट प्लेयर का रोल रहेगा अगर कोई लेते हैं तो। वैसे अभी के लिए तो कोई चांस नहीं दिख रहा है। बाकी इनके बॉलिंग ऑप्शंस की बात करें तो समी, लिटिल, रशीद खान, जोसेफ और ये हार्दिक पांड्या, ये लोग इनके मतलब बॉलर से जो अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिख सकते हैं। दयाल ने शेयर किया था, अगर ये महंगे साबित नहीं होते तो एक आध ओवर और डाल सकते थे, फिर इनमें से किसी का भी ओवर कट जाता। रशीद खान और समी को छोड़ के मुझे लगता है हार्दिक पांड्या, लिटिल या जोसेफ किसी का भी ओवर कर सकता था, बट ओवरऑल ज़्यादा चांसेस है कि यश दयाल के ओवर तो कटेंगे ही कटेंगे। इसके अलावा Mohammed Shami, Hardik Pandya, Joshua Little power play में दिखेंगे। डेथ में मोहम्मद शमी, जे लिटिल और अल्जारी जोसेफ आए थे एक एक ओवर लेके। If needed Hardik Pandya can also bowl in death, तो ध्यान रखना इस चीज़ को। इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया। If David Miller play then आप ये देख सकते हो कि इनका स्टैट चार सौ उनतीस मैच की तीन सौ नवासी इनिंग में तिरानवे सौ सत्तावन रन है, छत्तीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। इस तरीके से हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चलना है। इफ अगर ये ओडेन स्मिथ को खिलाते हैं तो सत्रह का एवरेज है, सतासी विकेट है, तो इनके ऊपर भी ध्यान देते हुए चलना। यहाँ से आप इनके हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको हमने येलो कलर से मेंशन कर दिया है, प्लीज़ उसके स्टैट्स देखते हुए चलना, क्योंकि आगे जब हम टीम बनाएंगे तो ये चीज़ें काम आएंगी आपके, ठीक है। अब थोड़ा हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स देखते हैं। फर्स्ट ऑफ हम स्टार्ट करेंगे हेड टू हेड से। ओवरऑल डीसी के जो बल्लेबाज हैं हेड टू हेड, क्योंकि जीटी की टीम नहीं है, एक ही मुकाबला हुआ है, उसमें ललित यादव के पच्चीस रन थे, पॉल के बीस, कुलदीप यादव के चौदह रन, पृथ्वी शाह के दस रन। इसके बाद जीटी की तरफ से डेविड मिलर सैंतीस का एवरेज रखते हैं, गिल पैंतीस का एवरेज रखते हैं, रिद्धिमान शाह छब्बीस का एवरेज रखते हैं अगेंस्ट डीसी। अब आप कहेंगे जीटी की टीम ने भी तो एक ही मैच खेला है तो सत्रह मैच कहाँ से खेल लिए? ये किसी अदर टीम से पहले खेलते होंगे अगेंस्ट डीसी, क्योंकि डीसी की टीम तो पुरानी है, तो डीसी की टीम के अगेंस्ट जितने किसी भी टीम से ये मैचेस खेले उसका रिकॉर्ड है, क्योंकि है तो डीसी की टीम के अगेंस्ट ही। बॉलिंग से बात करें तो रहमान तीन विकेट लिए में, खलील अहमद एक मैच में दो, कुलदीप यादव एक मैच में एक। उसके बाद यहाँ से रशीद खान है, तेरह इनिंग में सोलह विकेट है, एम शर्मा ग्यारह इनिंग में बारह विकेट, मोहम्मद शमी सात मैच में दस विकेट, हार्दिक पांड्या पंद्रह मैच में छः विकेट, जयंत यादव पाँच मैच में तीन विकेट। इस तरीके से देख सकते हो। और हो सकता है जयंत यादव वापस आ जाए अब इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे, क्योंकि सामने वाली टीम में तीन लेफ्ट हैंडर भी हैं, तो उस चीज़ को देखते हुए, ठीक है। उसके बाद वेन्यू स्टैट्स की बात करें, इस वेन्यू पे किस प्लेयर का कैसा स्टैट्स है। डीसी की तरफ से बात करें, डेविड वार्नर थर्टी वन का एवरेज है, पृथ्वी शाह छब्बीस का एवरेज है, मनीष पांडे छियालीस का एवरेज है, अक्षर पटेल थर्टी नाइन का एवरेज है।
बात करें जीटी की तरफ से, डेविड मिलर 23 का एवरेज है, विजय शंकर सैंतालीस का एवरेज है, बाकी सबका डिसेंट साइज स्टैट्स है। गिल का 21 का एवरेज है इस मैच में, इस ग्राउंड पे। बॉलिंग से बात करें तो ईशांत शर्मा का नौ मैच में दस विकेट है, बाकी सबका डिसेंट है। कुलदीप यादव चार मैच में पाँच, नगीडी तीन मैच में चार। ऐसे नगीडी भी अवेलेबल है, बट अंगीडी को शायद ये नहीं खिलाए। नॉर्किया अगर अवेलेबल होंगे, नगीडी अवेलेबल होंगे तो ये नॉर्किया को ही खिलाएंगे। जीटी की बात करें तो एम शर्मा का सात विकेट है, बाकी सबका डिसेंट सा स्टैट्स है, आप देखते हुए चल सकते हो। प्लेयर बैटल की बात करते हैं दोस्तों। प्लेयर बैटल में आपको ये पता चलेगा कौन से प्लेयर का किस बॉलर के सामने स्ट्रगल होता है या वो किस बॉलर को अच्छे से खेलता है। तो यहाँ पे प्लेयर की स्ट्रेंथ और वीकनेस आपको बेसिकली पता चल जाएगी, वो चीज़ देखते हुए चलना। पृथ्वी शॉ ने ऑलमोस्ट सबको ठीक ठाक खेला हुआ है, एक बार विकेट जरूर दिया रशीद खान को, लेकिन रन्स भी बनाए हैं। इवन शमी को भी एक बार विकेट दिया, लेकिन रन्स बनाए हैं। डेविड वार्नर शमी के सामने अड़सठ गेंदों में दो बार जरूर आउट हुए, बट स्ट्राइक रेट देखो निन्यानवे रन बनाए। उसके बाद सबको उतना ज़्यादा बार विकेट दिया नहीं और एक एक बार तो आउट होने से ज़्यादा कुछ इंपैक्ट पड़ता नहीं है। मिच मार्श ने ज़्यादा खेला नहीं है। रायले रसो रशीद खान के सामने स्ट्रगल करते हैं, तिरपन गेंदों में चार बार आउट हुए, पचास रन बनाए, बाकी सबके सामने ठीक ठाक खेला हुआ है। रोवमैन पॉवेल रशीद खान के सामने ये भी स्ट्रगल करते हैं, सैंतीस गेंदों में सिर्फ सत्ताईस रन बनाया और दो बार आउट हुए, इवन हंड्रेड से बिलो स्ट्राइक रेट है, तो ये दिक्कत वाली बात है। रशीद खान या रायले रसो और रोवमैन पॉवेल दोनों के सामने भारी पड़ सकते हैं और इनके सामने आप बॉलिंग कराते हुए भी देखोगे इनको। गिल, खलील अहमद ने इनको दो बार आउट किया, पच्चीस गेंदों में अड़तीस रन दिया है। लेकिन रिद्धिमान साहा सबको ठीक ठाक खेले हुए, हिटिंग की हुई है जनरली, एक एक बार आउट हुए हैं हिटिंग के लिए, और ऐसे बल्लेबाजों का स्ट्रेंथ और वीकनेस कोई रहता नहीं है, ये जनरली हर गे, हर गेंदबाज को हिट करने देखते हैं ऐसे बल्लेबाज। उसके बाद हार्दिक पांड्या खलील अहमद से आठ गेंदों में दो बार, नगीडी अगर खेलते हैं तो चार गेंदों में दो बार आउट हुए, बाकी रहमान ने इनको छः गेंदों में दो बार आउट किया हुआ है और बाकी सबका ठीक ठाक है, बस ये है कि नगीडी और रहमान और खलील अहमद ने इनको दो दो बार आउट किया हुआ है। डेविड मिलर देखो सबको ठीक ठाक खेले हुए हैं, तीन गेंदों में छः रन, खलील को, कुलदीप को सत्रह गेंदों में चौबीस, रहमान को दस गेंदों में चौदह, अक्षर पटेल को बत्तीस गेंदों में चौवन, एक बार विकेट दिया है। एनरिक नोकिया को थोड़ा संभल के खेले, बाकी सबको ठीक ठाक खेले। तो डेविड मिलर अगर खेलेंगे, इनका हेड टू हेड बढ़िया है, वेन्यू बढ़िया है, फॉर्म में भी है, तो ये मस्ट पिक रहेंगे, ठीक है। मैथ्यू वेड खेलेंगे नहीं, राहुल तेवतिया जब फिनिशर खेलते हैं तो इनका ये ज़्यादा मैटर करेगा नहीं। अब दोस्तों हम इन सब चीज़ों को देखते हुए एक बेस्ट टीम बनाते हैं।
कीपिंग सेक्शन में रिद्धिमान शाह एक अच्छे पिक रहेंगे क्योंकि सरफराज खान तो काफ़ी नीचे आते हैं और एनी टाइम, हालांकि लास्ट मैच में टू डाउन आए थे बट इनका बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं रहता है, तो थोड़े रिस्की ऑप्शन रहेंगे। रिद्धिमान शाह ओपन करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि पावर हिटिंग करते हैं। अगर पावर प्ले तक टिक गए ना तो बाउंड्रीज थोड़ी छोटी रहती है तो हो सकता है बड़ा स्कोर कर दें, बट स्लोइस्ट नेचर का विकेट रहा तो हो सकता है जल्दी विकेट भी फेंक दे, ठीक है। बट विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकते हैं और पावर प्ले का अच्छा यूज़ कर सकते हैं, इसलिए मैंने इनको टीम में ले लिया क्योंकि अदर गुड ऑप्शन भी नहीं है हमारे पास, नीचे ये लोग खेल नहीं रहे। और बैट्समैन सेक्शन से डेविड वार्नर स्कोरिंग करते हैं, बट वही है कि स्ट्राइक रेट का थोड़ा इशू था लास्ट लास्ट मैच में और इनकी टीम को नीड था बट वो, वो नहीं कर पाए, बट ओवरऑल कंसिस्टेंट स्कोर आ रहा है, मस्ट अप पिक रहेंगे क्योंकि स्कोर तो करके जाते हैं, फैंटेसी में हमें उससे मतलब है।
गिल की बात करें, अभी तो गजब के कॉन्फिडेंस में है और गजब की फॉर्म में मस्ट have pick रहेंगे। इवन अब काफ़ी इंप्रूवमेंट भी किया है, टी ट्वेंटी के अकॉर्डिंग अच्छा खेल रहे हैं। पृथ्वी शॉ को मैंने लिया तो हुआ है, बट देखो इनके ऊपर मुझे कभी भरोसा नहीं हो पाता है क्योंकि ये रिलायबल नहीं है उतने। ये विकेट कभी भी फेंक सकते हैं, जब तक रहेंगे हिटिंग करेंगे, अदरवाइज विकेट फेंक के चले जाते हैं। मोस्ट ऑफ द गेंदों को हिट करने देखते हैं। अगर विकेट थोड़ा सा भी स्लो रहा तो हो सकता है स्ट्रगल कर जाए, बट अगर विकेट बैटिंग के लिए अच्छा रहा तो बाउंड्रीज भी शॉर्ट रहती है थोड़ी बहुत, तो हो सकता है अच्छा स्कोर कर जाए, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। बट इनके जगह पे अगर डेविड मिलर खेलते हैं तो मोस्टली मैं शायद डेविड मिलर को लेके जाऊं। डेविड मिलर फर्स्ट इनिंग में अच्छे ऑप्शन रह सकते हैं, इवन सेकंड इनिंग में भी, क्योंकि इनकी टीम में अभी टॉप ऑर्डर में अगर गिल को छोड़ दो, रिद्धिमान शाह का कोई भरोसा नहीं, साई सुदर्शन थोड़ा कम एक्सपीरियंस रखते हैं, उसके बाद हार्दिक पांड्या एंड उसके बाद ये हैं, तो गेम फिनिश करने आ सकते हैं। तो गेम फिनिश लास्ट सीजन आपको याद होगा बहुत मैचेज में किया था और अच्छा खासा नॉक भी खेला था, इवन चेजिंग में ही इन्होंने बहुत ज़्यादा स्कोरिंग की थी और फॉर्म तभी से इनका बरकरार है, अभी फॉर्म गया नहीं है। तो ये मस्ट है पिक। अगर आपको दोनों चाहिए पृथ्वी शॉ और डेविड मिलर, अगर बैटिंग विकेट रहा तो दोनों को लेके जा सकते हो, मैं आगे बता दूंगा किसको मिस कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए पृथ्वी शॉ है, बट ओवरऑल डेविड मिलर को मैंने आपको बताया कब किस सिचुएशन में हम लेके जा सकते हैं। रोमन, रोवमैन पॉवेल थोड़ा बल्लेबाजी नीचे है, पावर हिटिंग करते हैं, कब कितनी बल्लेबाजी मिले कहना बहुत मुश्किल है। स्मॉल लीग की टीम में तो रिस्की रहेंगे, ग्रैंड लीग में उनचास रुपये वाली में आप ले सकते हो भाई, एनी टाइम जो भी कॉम्बिनेशन आप बना रहे हो कि दिल्ली के विकेट जल्दी गिरेंगे तब इनको लेके जा सकते हो। मनीष पांडे खेलेंगे नहीं, केन विलियमसन अनअवेलेबल है, अब तो ये रूल्ड आउट हो गए। रायले रसो ये एक अच्छे पिक हो सकते हैं क्योंकि यहाँ से रोवमैन पॉवेल के ऊपर आ रहे हैं और पावर हीटर है, अगर इनकी बल्लेबाजी बारहवें ओवर तक भी आती है ना तो पचास साठ रन बना के जा सकते हैं। तो अगर आप इनके ऊपर रिस्क लेना चाहो रायले रसो के ऊपर तो ले सकते हो, अभी के लिए मेरी टीम में फिट नहीं बैठे हैं। साई सुदर्शन ये एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, डोमेस्टिकली बहुत बार प्रूफ किया आपने आपको। टी एन पी एल का second last season consistent scoring की थी, लगातार फिफ्टी सिक्सटी इस तरीके से, ठीक है। अभी के लिए कॉम्पिटिटिव क्रिकेट उतना नहीं खेले, आईपीएल में भी ज़्यादा गेम्स नहीं खेले, बट जितने भी खेले इंप्रेस रहे। मतलब हर मैच में रन्स तो नहीं बनाए बट इंप्रेसिव शॉट सिलेक्शन रहता है, कुल मिला के टेक्निक अच्छी रहती है, तो इस हिसाब से थोड़े भरोसेमंद हो जाते हैं। वन डाउन का पोजीशन भी एक बहुत बेहतरीन पोजीशन है, तो आप अगर रिस्क लेना चाहो लेके जा सकते हो। अगर डेविड मिलर नहीं खेल रहे हैं तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। पृथ्वी शाह अगर सौ मतलब स्लोअर विकेट रहता है तो पृथ्वी शाह को छोड़ने का रिस्क लेके इनको लेके जा सकते हो, ठीक है। बाकी नीचे कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या मस्ट है पिक, बॉलिंग भी करेंगे दो से तीन ओवर, बल्लेबाजी में ये लास्ट सीजन वन डाउन भी आए थे तो इनको आप हल्के में मत लेना, ये वन डाउन भी आ सकते हैं, टू डाउन भी आते हैं, थ्री डाउन भी जा सकते हैं। तो इसी बीच बल्लेबाजी करते हैं और कप्तानी मटेरियल रहेंगे क्योंकि कप्तानी में और ज़्यादा अच्छी बैटिंग बॉलिंग करते हैं। मिच मार्श मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि फॉर्म अच्छा है, बट लास्ट मैच में जीरो पे गए, बट उससे पहले इनका फॉर्म अच्छा था और बॉलिंग अभी नहीं कर रहे हैं, बट कभी भी बॉलिंग डलवा जा, डलवाई जा सकती है। बॉलिंग का फिटनेस श्योरिटी नहीं है इनका, ठीक है, बट ओवरऑल अगर बॉलिंग करते हैं और मुझे ऐसा पता चलता है तो मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे। अक्षर पटेल इस पिच पे तो मस्ट पिक रहेंगे, तो बैटिंग से भी ये इंटरनेशनल क्रिकेट में अच्छी फॉर्म थे, अच्छी फॉर्म में थे और अपनी टीम से बॉलिंग में भी चार ओवर पूरे डालते हैं, तो मैं कहूँगा लेके जरूर जाइएगा। अगर थोड़ा स्लोअर विकेट भी रहा तो ये विकेट भी लेके जा सकते हैं अच्छे खासे।
Rahul Tewatia as a finisher ही खेलते हैं, बॉलिंग का कोई श्योरिटी नहीं है। ओडेन स्मिथ अगर खेलेंगे तो डिसेंट पिक रहेंगे, बल्ले से या तो गेंद से कहीं से भी पॉइंट देके चले जाते हैं। ललित यादव इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे आ सकते हैं, ऑफ स्पिन बॉलिंग डालते हैं और थोड़ी सी हिटिंग कर सकते हैं लास्ट में आके। विजय शंकर बॉलिंग तो नहीं डाल रहे थे बट लास्ट मैच में अच्छी नॉक खेली थी, उससे पहले डोमेस्टिक में ये अच्छी फॉर्म में थे, बट अभी इनका भरोसा उतना किया नहीं जा सकता क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव क्रिकेट में उतना अच्छा खेले नहीं है पास्ट में। और अभी डेविड मिलर आ जाएंगे तो हो सकता है इनका पत्ता कट ही जाए प्लेइंग इलेवन से। एनरिक नोकिया अगर खेलते हैं तो मस्ट have pick रहेंगे, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, अच्छी खासी पेस है और दिल्ली के लिए लगातार क्रिकेट खेली है, लगातार विकेट्स निकाले, डेथ में भी आते हैं। अगर खेलते तो मस्ट have pick रहेंगे। और किसकी जगह लेना है, खलील अहमद की जगह आप इनको लेके जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद रशीद खान एनी इनिंग में must have pick, wicket taking bowler है, पिच कैसी भी हो थोड़े रन्स भी बना सकते हैं। कुलदीप यादव अगर स्लोएस्ट विकेट रहता है, इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है, बहुत बेहतरीन पिक हो सकते हैं। इवन आप फर्स्ट इनिंग में भी लेके जा सकते हो क्योंकि रिस्ट स्पिनर मोस्टली विकेट लेके जाते ही जाते हैं, चाहे कोई भी इनिंग हो। मेरी टीम में अभी फिट नहीं बैठ पाए क्योंकि ग्यारह खिलाड़ी से ज़्यादा हम ले नहीं सकते हैं, तो मैंने इनको नहीं लिया। दोस्त जो हम ये डिस्कशन कर रहे हैं ना, ये हम स्मॉल लीग वाली टीम के लिए कर रहे हैं, टू थ्री फोर मेंबर्स के लिए। बाकी इसमें अगर आपको ग्रैंड लीग की टीम बनानी है यानी उनचास रुपये वाली, तो मैं वो आपको सजेशन दे देता हूँ, वो टीम आप खुद बनानी पड़ती है आपको, कोई दे नहीं सकता आपको वो team. Mohammed Shami wicket taking bowler है, मस्ट have pick रहेंगे, कोई भी इनिंग हो विकेट निकालने की क्षमता है। मुस्ताफिजुर खेलेंगे नहीं मोस्टली, अवेलेबल भी होंगे तो, और खेलेंगे तो फॉर्म नहीं उतनी अच्छी। Alzarri Joseph wicket taking bowler है, थोड़ी हिटिंग भी कर लेते हैं, डेथ में भी आते हैं, मस्ट have pick रहेंगे। एल नगीडी खेल सकते हैं, लेकिन वही है कि अभी नॉर्किया भी अवेलेबल है, ये भी अवेलेबल है, तो इनकी टीम पहले नॉर्किया को ज़्यादा प्रेफर करेगी। ये खेलते हैं तो थोड़े विकेट टेकिंग नेचर के तो हैं, विकेट लेके जाते हैं मोस्टली, बट रन्स भी लुटाते हैं। यश दयाल के ओवर करते हैं, स्मॉल लीग के उतने अच्छे ऑप्शन नहीं। खलील अहमद को लिया मैंने, विकेट टेकिंग बॉलर है, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आती है तो मस्ट have pick रहेंगे, डेथ में आते हैं, विकेट टेकिंग नेचर के हैं। अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है तो आप इनकी जगह कुलदीप यादव को लेकर जा सकते हो। बाकी शिवम मावी खेल नहीं रहे। नीचे जयंत यादव को भी इनकी टीम जो है आ, सामने तीन लेफ्ट हैंडर है दिल्ली में, तो हो सकता है जयंत यादव को इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर लेके आ जाया जाए, बट वो चीज़ें देखना पड़ेगा कि इंपैक्ट प्लेयर की लिस्ट में ये शामिल है कि नहीं है और इनकी टीम सेकंड बॉलिंग कर रही है कि नहीं, तो वो उसके अकॉर्डिंग आप ग्रैंड लीग में इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। जॉशुआ लिटिल, देखो ये ना आयरलैंड की टीम से मेन बॉलिंग करते हैं और वर्ल्ड कप में इन्होंने कहर ढाया था, हैट्रिक ली थी, विकेट टेकिंग बॉलर है, दुनिया भर की लीग्स में खेल चुके हैं, कॉम्पिटिटिव क्रिकेट खेलने का एक्सपीरियंस है। लास्ट मैच में डेथ में आए थे, एक विकेट लिया था, बीसवां ओवर लेके आए थे। अगर इनकी टीम फिर से फर्स्ट बॉलिंग करती है ना तो सब लोग की प्रेफरेंस रहेगी अल्जारी जोसेफ, मोहम्मद शमी और रशीद खान, बट इनको कोई नहीं लेगा। बट अगर आप इन इनमें से किसी एक को मिस करके जोसेफ या शमी में से इनको लेके जा रहे हो फर्स्ट इनिंग में, तो हो सकता है काम ना करे, बट जब काम करेगा ना तो बहुत तगड़ा काम करेगा और आपको बहुत बड़ा मार्जिन से आगे रखेगा, ठीक है, ओपोनेंट से। ध्यान रखना, ये आपके लिए ट्रम्प पिक रह सकते हैं। चेतन सकारिया भी फर्स्ट इनिंग में डेथ में आ सकते हैं, लाइन लेंथ तगड़ी रहती है तो विकेट लेके जा सकते हैं। तो ये दोनों पिक आपके लिए अच्छे हो सकते हैं फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में, जिस जिसकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करा है। बाकी नीचे कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं।
गाइज अभी के लिए जो टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से है। देखो इस टीम में ना चेंजेस होने हैं, पिच रिपोर्ट को देखते हुए, प्लेइंग इलेवन को देखते हुए, इंपैक्ट प्लेयर को देखते हुए, नंबर ऑफ बॉलर काउंट करते हुए।
एवरीथिंग देखते हुए इफ़ अगर डेविड मिलर एनरिक नोकिया खेलते हैं तो मैंने आपको समझाया कि किस तरीके से उनको टीम में लेना है, ठीक है। तो टीम में चेंजेस इस तरीके से कर लेना आप आफ्टर टॉस के बाद, जैसे भी प्लेइंग इलेवन आए। प्लेइंग इलेवन का अपडेट, पिच रिपोर्ट कैसा रहता है, number of bowlers, impact player कौन कौन से है, वो सारी चीज़ें मैं अपडेट टेलीग्राम पे देता हूँ फ्री में। टेलीग्राम से जुड़ जाओ, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जाओ और जुड़ जाओ, बिल्कुल फ्री है। अब देखो इस टीम में आपको सब समझाया है किस तरीके से चेंजेस करने। कैप्टनसी है हार्दिक पांड्या, वाइस कैप्टनसी गिल, क्योंकि डोमिनेटिंग टीम है और हार्दिक पांड्या बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, गिल एज अ बैटर अच्छी फॉर्म में। David Warner, Mitch Marsh other good option है स्मॉल लीग के captaincy vice captaincy, but David Warner ने जो नॉक खेली थी लास्ट मैच में थोड़ा स्ट्रगल कर रहे थे, कॉन्फिडेंट नहीं दिख रहे थे, दैट्स वाई मैंने नहीं किया है। मिच मार्श बॉलिंग का श्योरिटी नहीं है, इसलिए मैंने उनको नहीं किया, बट ये दोनों भी अच्छे ऑप्शन है स्मॉल लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के। पृथ्वी शॉ, अक्षर पटेल, रशीद खान, रिद्धिमान शाह ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन हैं जो अच्छे हो सकते हैं। ट्रंप पिक के तौर पर Sai Sudharsan, Joshua Little, Joshua Little ध्यान रखना इनके बारे में। कुलदीप यादव सेकंड बॉलिंग में, एनरिक नोकिया अगर खेलते तो किसी भी इनिंग में। विजय शंकर, डेविड मिलर, अगर डेविड मिलर खेलेंगे तो विजय शंकर नहीं खेलेंगे, और अगर डेविड मिलर नहीं खेलेंगे तो विजय शंकर खेलेंगे। तो इस तरीके से इनको ट्राई करना है किसी एक को। रोमन पॉवेल, राइले रसो, अगर एनरिक नोकिया खेलेंगे तो इन दोनों में से कोई एक ही खेलेगा। तो इनको मैंने सब समझाया है सिचुएशन वाइज कैसे आपको ट्राई करना है। ग्रैंड लीग में ट्रंप पिक के तौर पे जो थोड़े रिस्की पिक होते हैं ग्रैंड लीग में इनको लेना होता है। अगर जो स्मॉल लीग में ले रहे हैं तो वो रिस्क टेकर होते हैं, या तो आप इनसे लंबा हारोगे या तो फिर जीतोगे तो बहुत अच्छे से जीतोगे, यानी बहुत लंबे मार्जिन से जीतोगे, ठीक है। तो ये चीज़ है ट्रंप पिक। ट्रंप पिक का और जीएल कैप्टन वाइस कैप्टन, मतलब यही कैप्टन वाइस कैप्टन का यूज़ करते हुए आप ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना सकते हो। ये जो टीम है ये स्मॉल लीग की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। स्मॉल लीग यानी टू थ्री फोर मेंबर्स, ठीक है, ध्यान रहे ये स्मॉल लीग की टीम है। चेंजेस मैंने आपको सब समझाया कैसे करने। ये विजन इलेवन की टीम है, सेम टीम है, कोई चेंज नहीं है। विजन इलेवन पर साइन अप कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लेस एंट्री फीस है, आपको अच्छा खासा फायदा हो सकता है, ठीक है। सेम चीज़ है, बाकी इस टीम में कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, बिल्कुल फ्री में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।